हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का। आज मैं आप लोगों के साथ मैक्रोनी की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। ये शाम के नाश्ते में हल्की फुल्की भूख के लिए बहुत ही अच्छा होता है और ये बड़ों से लेकर के बच्चों तक सभी को बहुत पसंद आता है और मैं इसको बहुत ही सिंपल तरीके से बनाऊँगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने एक मीडियम साइज़ का टमाटर कट किया है और दो हरी मिर्च और एक बड़ी साइज़ की प्याज को कट कर लिया है। और साथ में ही इस समय मटर का भी सीज़न है तो मैंने यहाँ पे थोड़ी सी मटर को भी छील लिया है। और मैक्रोनी को मैंने जो है उबाल लिया है, थोड़ा सा नमक और तेल डालकर उबाल लिया है। ये जो है उबली हुई है मैक्रोनी। तो अब यहाँ हमने कढ़ाई में तेल गरम होने के लिए रख दिया था, तो उसमें डाला है मैंने जीरा और अब डालेंगे हरी मिर्च। और तीखा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, इसको बच्चे भी खाएंगे इसलिए मैंने इसमें तीखा कम ही डाला है। और अब डालेंगे प्याज और प्याज को चलाते हुए हम इसको गला लेंगे। इसको बहुत ज़्यादा गोल्डन नहीं करना है, बस सिर्फ इस प्याज के गलने तक ही इसको हमें पकाना है। और प्याज को गोल्डन ब्राउन इसलिए नहीं करना है क्योंकि प्याज अगर गोल्डन ब्राउन हो जाएगी ना तो उसका जला जला सा टेस्ट आता है मैक्रोनी में, जो कि खाने में बहुत ही बेकार लगता है। इसलिए प्याज को सिर्फ गला लीजिए, उसको बिल्कुल भी जलाना नहीं है। और शाम के लिए तो बहुत ही अच्छा नाश्ता है, बच्चों से लेकर के बड़ों तक सभी को बहुत पसंद आता है। और बस यहाँ पे आप देख सकते हैं, बस प्याज को हमें इतना ही जो है भूनना था, गलाना था। बस अब मैं यहाँ पे डालूँगी आधा चम्मच हल्दी पाउडर कलर के लिए, और उसके बाद मैं आधा चम्मच से भी थोड़ा सा कम डालूँगी धनिया पाउडर। ये टोटली ऑप्शनल है, आप धनिया पाउडर चाहें तो डाल सकते हैं, नहीं तो मत डालिए। और इसको अच्छे से मिक्स करके अब यहाँ पे हम डालेंगे कटा हुआ टमाटर और टमाटर को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए मैंने मिक्स कर लिया है और साथ में ही हम डाल देंगे मटर। इन दोनों चीज़ों को हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं और मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब डालेंगे स्वाद के हिसाब से नमक, सिर्फ मटर और टमाटर के लिए, और क्योंकि मैक्रोनी में नमक पड़ा हुआ है इसलिए सर्दियां हैं तो इस समय गाजर और शिमला मिर्च भी है तो आप चाहें तो उसे भी डाल सकते हैं, पर हमारे बच्चे नहीं खाएंगे इसलिए मैंने उसको नहीं ऐड किया है। बस अब हम इसको जो है ढक देंगे मटर और टमाटर के गलने तक। तब तक उधर हम चाय चढ़ा लेते हैं क्योंकि मैक्रोनी शाम के लिए नाश्ते में बना रहे हैं और उसके साथ चाय बहुत अच्छी लगती है, चाय मैक्रोनी। वैसे चाय और मैक्रोनी का कॉम्बिनेशन मुझे बहुत अच्छा लगता है, अगर आपने ट्राई नहीं किया है तो ज़रूर ट्राई करना एक बार। और यहाँ पे जो है मेरा टमाटर और मटर अच्छी तरीके से गल गया है, आप देख सकते हैं। तो अब मैं यहाँ पे डालूँगी उबली हुई मैक्रोनी और इसको बहुत अच्छी तरीके से मिक्स कर दूँगी ताकि मसाले अच्छी तरीके से लग जाएं।
और मसालों में आप शेजवान चटनी और टमाटो केचप भी ऐड कर सकते हैं, पर सभी के पास नहीं होती है वो सारी चीज़ें, इसलिए मैंने इसे सिंपल, एकदम सिंपल तरीके से बनाया जो सबके पास हरदम होता ही होता है। तो यहाँ पे मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है मैक्रोनी को। अब मैं इसको दो मिनट के लिए ढक दूँगी, तब तक मैं उधर अदरक कूट ले रही हूँ चाय के लिए। साथ ही साथ में दोनों चीज़ें बन जाएगी तो सब लोग फटाफट इंजॉय करेंगे। बस, और आप देख सकते हैं कलर कितना अच्छा आया है और बहुत ही डिलीशियस लग रहा है ना। और आज शाम के लिए मेरा बहुत ही यम्मी सा नाश्ता तैयार है। उम्मीद है वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। और चलिए मिलते हैं एक अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.